हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, हम लोग आज पढ़ेंगे क्लास एट का हिंदी चैप्टर वन, तू जिंदा है तो। सबसे पहले हम लोग कवि परिचय समझेंगे। इनका पूरा नाम जो था शंकर दास केसरी लाल, जबकि इनका प्रसिद्ध नाम शैलेंद्र है। इनका जन्म 30 अगस्त 1923 ईस्वी को हुआ था। इनकी जन्मभूमि जो है वह रावलपिंडी, जो कि पाकिस्तान में है। इनकी मृत्यु 14 दिसंबर 1966 को मुंबई में हो गई। जो सबसे पहला पैराग्राफ है उसमें हम ये देखेंगे कि कवि जो है वो ये कह रहे हैं कि हे मनुष्य, यदि तुम जिंदे हो तो ज़िंदगी में जीत जरूर होगी, यह विश्वास हमें रखना है। और अगर कहीं स्वर्ग है तो उसे हम अपने कर्म से इस पृथ्वी पर उतार कर लाएंगे, क्योंकि कर्म ही सबसे बड़ी चीज़ होती है। दूसरा पैराग्राफ में कवि कहते हैं कि गम और अत्याचार के कुछ दिन जो है वह बीत गए, यानी ज़िंदगी में कभी खुशी तो कभी गम, ये तो चलते रहेंगे, लेकिन गम को लेकर अगर बैठ जाएंगे तो हम आगे कुछ नहीं कर पाएंगे। यानी गम और अत्याचार ये हमेशा चलते रहेंगे। कुछ दिन बीत गए हैं, आज के दिन भी यदि हम दुख में हैं तो वो भी गुजर जाएंगे, क्योंकि दुख के हज़ार दिन जिस तरह गुजर गए उसी तरह ये भी गुजर जाएंगे। ये नहीं कि गम के भरोसे हम अपनी ज़िंदगी को यहीं पर विराम दे दें। इस ज़िंदगी में कभी ना कभी तो बाहर ज़रूर आएंगे। जैसे हर दुख के बाद सुख आता है, ठीक उसी तरह हर गम के बाद भी खुशी आएगी, यानी कभी ना कभी बाहर आएंगे ही। यदि हम अपने अच्छे कर्म से इस पृथ्वी पर स्वर्ग को ला सकते हैं तो वही मेरे लिए सबसे बड़ी बात हो गई। और अगर अच्छे कर्म करेंगे तो कहीं ना कहीं हमें अच्छे दिन देखने को मिलेंगे। इसलिए हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम अपने अच्छे कर्म से स्वर्ग को पृथ्वी पर लाएं। और यदि हम जिंदा हैं तो ज़िंदगी के जीत पर विश्वास रखें, क्योंकि विश्वास ही सबसे बड़ी चीज़ होती है। धन्यवाद।